मित्रों आज के वेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि 9 नवंबर 2020 का दिन करकरासी वालों के लिए कैसा भीतेगा आज के दिन आपके जीवन में क्या-क्या पड़िवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 9 नवंबर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है अस्ट में नक्छत्र है आसलेसा पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है सोम बार आज के दिन सुर्य उदय का समय है छे बजी के उनचालीस मिनट में सुर्य अस्त का समय है पाँच बजी के तीस मिनट में रितु है हे मन्त आजी का दिन काल है दस घंटे पचास मिनट बाबन सेकेंड का महिना है कार्तिक आजी के दिन सुब शमय शुरू होता है ग्यारह बजी के पैतालीस मिनट ऐम से बारह बजी के पचीस मिनट पीम तक असुभ काल सुरू होता है दो बज के 36 मिनट पीम से तीन बज के 20 मिनट पीम तक राहु काल सुरू होता है आठ बज एम से नो बज के 22 मिनट एम तक दिसा सूल है पूरब दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वीडियो के अंत में आज के दिन का अनोखा टोट का भाग्य साली रंग और भाग्य साली अंक है तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दे, इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दे और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करे मित्रों आज के दिन आपका रूखा बड़ताब आपके जीबन साथी का मुड़ खराब कर देगा इसलिए आज के दिन आपको अपने बिभार को अपने बिहेबियर को बहुत ही जयादा बिहतर और सांदार बनाना होगा क्योंकि अगर आप किसी विक्ती का अनादर करते हैं किसी विक्ती का अगर आप सम्मान नहीं करते हैं तो उस विक्ती के साथ आपका शंबंध कमजोर हो जाता है इसलिए आज के दिन अपने जीवन साथी को या किसी भी इनसान को जिसे आप जानते हैं जिनसे आपकी जान पहचान है ऐसे लोगों को इग्नौर करने से आपको बचना होगा दोस्तों आप में से जो भी जातक जो भी दर्सक धन संपती का निवेस करना चाहते हैं तो निवेस के दृष्टी कोन से आपका समय बहुत ही ज्यादा बहतर और सांदार है दोस्तों आणे वाले समय के दौरान आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक नसा पान करते हों सराब का सेबन करते हों तो इन चीजों को आपको त्याग ना होगा दोस्तों आने वाले समय के दौरान आपके घर पड़िबार में अगर आप कोई लापडवाही करते हैं अपने काम काज को अपने जिम्मेदारी को अगर आप सही से नहीं निभाते हैं तो आने वाले समय के दौरान आपके घर पड़िबार में कोई विक्ती आपसे चिढ जा मित्रों आने वाले समय के दोरान आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका के साथ आपके दिल की धरकने ताल से ताल मिलाती हुई नजर आएगी और इस कारण से आने वाले समय के दोरान आपके जीवन में कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आपके लिए अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक क्या है दोस्तों आने वाले समय के दोरान अपने समय को बहतर और सांदार बनाने के लिए आपको सुर्ज असनान करना है अगर आप ऐसा करते हैं आने वाले समय के दोरान अगर आप सुर्ज असनान करते हैं तो आपका आने वाला समय सांदार हो जाएगा आज आपके लिए भाग्यसाली रंग है हरा और फिरोजी आज आपके लिए भाग्यसाली अंक है पांच यानी की फाइब तो यही था आज के दिन का रासी फल तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद